90's में टीवी काफी घरों में आ चुका था काफी घरों में टीवी एक नया शब्थ था साउंस्केप आप 90's बोल सकते हैं लेकिन रेडियो का बैटिंग तब भी चालू था घरों में बज रही ट्रांजीस्टर की आवाज गलियों में गुंस्ती थी और क्रिकेट माच हो तो बात ही अलग हो जाती थी लोग हाथ में ट्रांजीस्टर लेके रस्ते में चल परते थे और किसी से टकरा जाने से सामने वाला गुस्सा नहीं होता था उल्टा वो पूछता था सचिन है क्या? आरे यहीं तो दादा को आगे लाना चाहिए नहीं नहीं ठीक है ठीक कुछ अलग ही कमेंटरी चलता था मतलब पूरे देश में 11 प्लेयर्स का करोरो कप्तान तो दोस्तो आज रेडियो वाला आवाज में सुनिये कमेंटरी पर्त में मैच था सिरीज का टेली कास्ट शुरू होना था सुबेच चार बिल संडे था अब बहाना कुछ ढूनना है ताकि हम दोनों दोस्त एक साथ मैच देख सके और खाली बहाना नहीं एक ड्रामा लिखी जाती थी और काफी बार रिहर्सर्स भी होते थे क्यूंकि दोनों घर में अथेंटिक लगना चाहिए इंटरनेट मोबाइल वाली दुनिया नहीं थी लेकिन माबाब काफी हद तक प्राइम ब्रांच वाले एफीशियंट जासूस थे तो काम असान नहीं था और उपर से सुबह चार बजे से टलिकास मतलब किसी को किसी के घर में रात को रुखना है अब सोचे यूं कि केसी नाग से अटलिस पाथ चैप्टर कर लेते हैं और फिर ये बोलेंगे कि उसको मेरे घर आना है दोनों बैट के डाउट सॉल्ट करेंगे और दोनों के पिताजी मैट्स को अपना कलीजा मानते थे तो ये प्लान कहां कर गया दोनों शाम के आठ बजे से रात को ग्यारा तक परहे और डाउट्स क्लियर किए फिर मम्मी का responsibility था कि सुभे कॉपी के साथ हम लोगों को उठा दे और वो बिचारी कर भी लेती थी मुश्किल ये हुआ कि लोट शेडिंग हो गया था बाउजी रेडियो आन किये मेरे पास एक छोटा सा ट्रांसिस्टर था दादा जी का पुराना उसको बहुत दिनों बाद आन किये तो वो चल परा लेकिन घर में तो commentary असर नहीं कर रहा था पिछले रात का महनत का फल मीठा होते हुए घर से morning walk की permission मिल गई निकल परे संग में ट्रांसिस्टर सुभाज अब तक नहीं होती रात की खुंगर अंग्राया नहीं लेती है लेकिन टीम बहुती खराब थे रहा था और सुभे की साथ बजे तक पता चल गया कि और कोई नीद नहीं है मन थोरा भारी हो गया और इलेक्ट्रिक सप्लाई को गाली दे रहे थी लगने लगा था कि मैच अगर देखते तो टीम का ये बुरा हाल नहीं होता अब ये ना तब चलता था हम लोगों एक बार तो मुझको एक मैच पुरा गमचा में देखना परा क्योंकि हम जैसे ही नहा के आए तो दो ओवर में दो विकेट गिया न्यूजिलेंड का बस अब पहने रहो वही दमचा लेकिन रोज तो कोई जीटता नहीं हाड भी तो रात का ही घुंगट है जो खुल जाए तो आहिर भैरो बजने लगता है ट्रांजिस्टर बंद करके दोनों सामने हालदार बगान का मैदान देख रहे थे और पांच मिनट बाद काकिमा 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 बूचान आछे एक्टा मैच आछे नोटा थे के एई हालदार बगाने मैच कहीं भी हो खेलते थे हम लोगी